हेलो एवरीवन, लास्ट क्लास में हमने कैंसर तक खत्म कर दिया है। अब हम फाइनल पढ़ने वाले हैं ड्रग्स एंड अल्कोहल अब्यूज। अब यहाँ पे से नीट में से छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं। एनसीईआरटी में बहुत वेगली दे रखा है, बच्चे ठीक से क्लासिफाई नहीं कर पाते, तो मैं आपको इसकी प्रॉपर क्लासिफिकेशन के साथ भी दिखाऊंगी कि हमारे पास कौन कौन से ड्रग्स हैं। अब देखो क्या होता है, ड्रग्स चाहे ये कोई ऐसा ड्रग हो जिसको मेडिसिन पर्पस के लिए बनाया हो, चाहे कोई ये ऐसा ड्रग है जिसको गलत चीजों के लिए ही बनाया गया हो, तो अल्टीमेटली क्या होता है, दोनों का ही जो मिसयूज हम पढ़ने वाले हैं। अब इनका मिसयूज क्या होता है, अब जैसे हम जानते हैं कि आजकल की जो यंग जनरेशन है बहुत ज्यादा डाइवर्ट हो रही है, मिसयूज कर रही है इन ड्रग्स का। उनकी बॉडी में किस तरीके के इफेक्ट्स आते हैं वो यहाँ पे हम पढ़ेंगे, और ड्रग्स ही नहीं, साथ साथ हम अल्कोहल को भी पढ़ेंगे। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले ये लिखा है कि जितने भी सर्वे और स्टैटिस्टिक्स देखे गए हैं तो use of drugs and alcohol एकदम से बहुत ज्यादा बढ़ गया है यूथ में, और ऑब्वियसली ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है क्योंकि इसके हार्मफुल इफेक्ट्स हैं। जो हमारे यूथ बहुत प्रोडक्टिव होना चाहिए था, पढ़ लिख के या कुछ अच्छा काम करना चाहिए था, वो इन सब चीजों में डाइवर्ट हो रहे हैं, अपनी लाइफ में अपना एम अचीव नहीं कर पा रहे हैं। Then proper education और गाइडेंस वुड इनेबल, ऑब्वियसली अगर उनको प्रॉपर एजुकेशन मिलेगी। अब ये ऐसा नहीं है कि जो लोग पढ़े लिखे नहीं हैं वो ही करते हैं, ऐसा नहीं है। बहुत अच्छे लोग जो you know अच्छी अच्छी फैमिली से हैं, पढ़ रखे हैं, बहुत अच्छी अच्छी क्वालिफिकेशंस ली हैं, लेकिन वो लोग भी क्या होते हैं, अल्टीमेटली इन्हीं चीजों में चले जाते हैं। तो वहाँ पे सिर्फ एजुकेशन ही नहीं, प्रॉपर गाइडेंस की भी जरूरत चाहिए, जहाँ पे एक सपोर्ट होना चाहिए फैमिली एंड पेरेंट्स का। तो यहाँ पे ये बहुत एक मेजर रोल प्ले करता है। ऑब्वियसली उसके साथ साथ एक प्रॉपर एजुकेशन गाइडेंस इससे तो बचाएगी, लेकिन जो ऑब्वियसली एक हेल्दी लाइफस्टाइल को भी बनाएगी। अब देखो ड्रग्स जो है विच आर कॉमनली अब्यूज्ड वो है हमारे opioids, cannabinoids and coca alkaloids. अब देखो यहाँ पे मैंने इसको किस तरीके से क्लासिफाई किया है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं ओपॉइड्स ड्रग में से। अब ओपॉइड्स में हमारे सिडेटिव्स भी आ जाते हैं और नारकोटिक्स भी आते हैं। अब देखो यहाँ पे इसको समझना बहुत जरूरी है। नारकोटिक्स का वर्ड जो है वो नार्कोस से यूज हुआ है, और नार्कोस मतलब कोई ऐसी चीज जो कि स्लीप इंड्यूस कर रही है। तो ये उस कैटेगरी के ड्रग्स होते हैं, नारकोटिक्स वो होते हैं जिसमें एक स्लीपिंग इफेक्ट मिलता है, नारकोटिक इफेक्ट होता है, स्टेट ऑफ लेथार्जी, थकाव, आलसपन, स्लीप इफेक्ट आता है। उसी तरफ सिडेटिव्स क्या होते हैं, सिडेटिव्स में ऑब्वियसली एक प्रॉपर्टी होती है एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी। एनाल्जेसिक वो प्रॉपर्टी होती है जो आपका पेन रिड्यूस करता है।
तो बेसिकली ये दोनों ही ओपॉइड्स के अंदर आते हैं। तो ओपॉइड, अब इसको ओपॉइड बोला क्यों जाता है? तो देखो, एक तो इसका रीजन ये है कि ये बाइंड करता है ओपॉइड रिसेप्टर से। हमारे ब्रेन के और गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट के जो ओपॉइड रिसेप्टर्स होते हैं वहां पे बाइंड करते हैं ये वाले ड्रग। दूसरा, आप इसमें किस तरीके से लर्न कर सकते हो, ये जो पर्टिकुलर ओपॉइड्स हैं ये नेचुरली प्रेजेंट होता है ओपियम प्लांट में। तो ऐसे याद कर लो कि ओपियम से निकलने वाले ओपॉइड्स। ओपियम प्लांट का जिसका साइंटिफिक नेम है पेपेवर सोमनीफेरम, इसको कॉमनली पॉपी प्लांट भी बोलते हैं। अब देखो, इसका जो लेटेक्स होता है वो थोड़ा स्टिकी और मिल्की सा जूस जो होता है उसके अंदर यहाँ पे ये पोटेंशियल ड्रग के कॉन्स्टिट्यूएंट्स प्रेजेंट होते हैं। इस टाइप के ड्रग्स को स्नॉट भी किया जाता है। स्नॉट मतलब नोज के थ्रू उसको इनहेल किया जाता है, इंजेक्ट भी करते हैं इंट्रावेनसली। अब ओपॉइड्स के अंदर आपके कौन कौन से ड्रग आ गए? यहाँ पे सबसे पहला ड्रग आ गया आपका मॉर्फिन। तो देखो, मॉर्फिन को इनिशियली मेडिसिन पर्पस से ही बनाया गया था। इसमें एक काफी अच्छी एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी होती है, तो सर्जरी के वक्त जो पेन होता है तो एज अ पेन क्लियर वो दिया जाता है। लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया, इन प्रोडक्ट को मिस यूज करने लग गए, इसको अब्यूज करने लग गए, इसीलिए अब इसका जो यूज है मेडिसिन में वो बैन हो गया है। मॉर्फिन को ही अगर हम डाई एसिटाइलेशन करेंगे, इसकी डाई एसिटाइलेशन के बाद हमें हीरोइन मिलता है और हीरोइन को कॉमनली स्मैक भी बोलते हैं, या ऑब्वियसली इसका जो केमिकल नेम क्या है, that is di acetyl morphine. अगर आप इसको देखोगे तो ये एक व्हाइट कलर का सब्सटेंस है जिसकी कोई स्मेल नहीं है, क्रिस्टलाइन होगा, क्रिस्टल्स की फॉर्म में होगा और ऑब्वियसली पेन क्लियर की तरह यूज कर सकते हैं। तो ये भी इफेक्ट कर रहा है। अब इसका एक बिल्कुल सिंथेटिक टाइप है, ये तो हो गए नेचुरल मॉर्फिन, हीरोइन क्या हो गया, सेमी सिंथेटिक हो गया। लेकिन एक और ओपोइड है जो कंप्लीटली सिंथेटिक है, दैट is codeine. ये एक सिंथेटिक ड्रग है जिसमें मैंने बताया। अब देखो, कभी-कभी आप देखोगे जो कफ सिरप्स होते हैं उसमें ये कोडीन प्रेजेंट होता है, इसलिए ज्यादा नहीं पीना चाहिए और इसी के वजह से स्लीपिंग इफेक्ट आता है। ठीक है, तो देखो एनसीईआरटी में भी यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर दे रखा है मॉर्फिन का, ओपियम प्लांट दे रखा है, ओपॉइड ड्रग है जो ओपॉइड रिसेप्टर से करते हैं, नर्वस और गैस्ट्रो सिस्टम से। हीरोइन जो है उसको कॉमनली स्मैक बोला जाता है। तो यहाँ पे हमने सारे पॉइंट्स इंक्लूड कर लिए। तो ऑब्वियसली यहाँ पे एक टर्म लिखी है डिप्रेसेंट्स। देखो डिप्रेसेंट्स वो होते हैं जो आपकी ब्रेन की एक्टिविटी को डाउन कर देते हैं, स्लो कर देते हैं। तो क्योंकि स्लीपिंग इफेक्ट एक लेथार्जिक मिलती है तो इसीलिए ये आपकी बॉडी को डाउन कर देता है। नेक्स्ट आते हैं कैनाबिनॉइड्स और ये इसका स्ट्रक्चर है। देखो बड़े इंटरेस्टिंग ड्रग्स हैं, इंटरेस्टिंग इन द सेंस आपको एक नई चीज है पढ़ने में कि ये किस तरीके से आपके ब्रेन में इफेक्ट करता है।
Cannabinoids under the class hallucinogens में आता है क्योंकि इनमें हेलुसिनोजेनिक इफेक्ट होता है। अब देखो फॉर एग्जाम्पल ये क्या होता है, समथिंग जो आप नहीं देख सकते वो आपको दिख रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई रस्सी है तो आपको लगेगा कि वो सांप है। जो चीज हम सुन रहे हैं वो वैसा हम हो सकता है नहीं हो, तो ये आपके माइंड के जो परसेप्शंस है उसको ऑल्टर कर देता है, एक हेल्यूसिनोजेनिक इफेक्ट आ जाता है। और ऐसा क्यों, इसको कैनाबिनॉइड्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगेन यहाँ पे देखो आप कैसे याद रखोगे, कैनाबिनॉइड्स क्योंकि ये कैनाबिनॉइड रिसेप्टर के संग बाइंड करता है और ये जो टाइप के ड्रग्स होते हैं उसमें कैनाबिनॉइड्स प्रेजेंट होते हैं। अब देखो इसमें कौन कौन सा प्लांट आ गया, नेचुरली ये कैनबिस सटाइवा में प्रेजेंट होता है, धतूरा में प्रेजेंट होता है, एट्रोपा बेलेडोना में भी प्रेजेंट होता है। एक फंगस है जिसको बोलते हैं क्लेविसेप्स परप्यूरिया, यहाँ से भी कैनाबिनॉइड्स रिलीज किए जाते हैं। और देखो यहाँ से कौन सा निकलता है, LSD which is lysergic acid diethylamide. अब देखो कैनाबिस सटाइवा जो है इसके बहुत सारे पार्ट्स, चाहे इसके फ्लावर के पार्ट्स ले लो, इसके लीव्स ले लो, इसके रेजन्स ले लो, हर किसी से किसी ना किसी टाइप का ड्रग निकलता है। तो देखो आपको जो दिख रहा है ये हशीश, भांग, गांजा, चरस, मैरिजुआना, ये सारे एक ही प्लांट से आए हैं, अलग-अलग जगह से बना है। भांग अगर मैं देखूं तो इनमें से लीस्ट पोटेंट होगा। सिमिलरली हशीश हो गया, हशीश ऑयल हो गया, ये इनमें से सबसे ज्यादा पोटेंट होता है क्योंकि इसमें इसकी कंसंट्रेशन काफी ज्यादा होती है। गांजा, चरस, और ये सभी एक हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टी देते हैं। तो इस तरीके का लीफ होता है कैनबिस सटाइवा का। तो जैसे मैंने बताया कैनाबिनॉइड रिसेप्टर से बाइंड करता है ब्रेन के, कौन सा प्लांट मैंने बता दिया। अब इसमें देखो फ्लावर टॉप में से, लीव्स में से ये सब निकलते हैं, कोई मैरिजुआना प्रोड्यूस करता है, कोई हशीश बनाता है, कोई गांजा बनाता है। इसका जो इफेक्ट है वो क्या है कि ये हमारे हार्ट को, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को इफेक्ट करता है। देखो लास्ट में आ जाते हैं आपके एक और विच इज एल्कलॉइड्स। आपने पढ़ा था कोका, कोका तो वो बेसिकली एल्कलॉइड्स के अंदर आता है and it is a stimulant drug. तो अगर मैं बोलूं कि किस कैटेगरी का ये ड्रग है तो ये स्टिमुलेंट टाइप का ड्रग है। जैसे डिप्रेसेंट्स होते हैं जो आपकी ब्रेन की एक्टिविटी को स्लो डाउन करते हैं, स्टिमुलेंट्स होते हैं जो ब्रेन की एक्टिविटी को इंक्रीज कर देते हैं, एक काफी ज्यादा एनर्जेटिक फील करता है इंसान। और एल्कलॉइड्स, क्योंकि इसमें एल्कलॉइड्स प्रेजेंट होते हैं एज उसकी केमिकल कंपोजिशन देखी जाए तो।
अब देखो हमारा ब्रेन में जो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं वो ब्रेन की एक्टिविटी को इंक्रीज करता है, एक स्टेट ऑफ वेलबींग देता है। तो ये जो स्टिमुलेंट्स होते हैं ये क्या करते हैं, जैसे ही हमारे ब्रेन में जा रहे हैं तो ये मिमिक करने लग जाते हैं डोपामीन की तरह। ब्रेन को लगता है कि डोपामीन आ गया है, एक न्यूरो रिसेप्टर आ गया है और वो बाइंड कर जाता है और उसकी वजह से हमारी एक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, माइंड स्टिमुलेट हो जाता है, एनर्जेटिक फील करते हो, एक स्टेट ऑफ वेलबींग फील होता है जिसको यूफोरिया बोलती हैं। अगर इसको बहुत ज्यादा एक्सेस यूज किया जाए तो ये हेलुसिनोजन होते हैं। अगर इसको स्नॉट किया जाए बहुत इजीली, बहुत स्नॉटिंग के केस में, और जब इंट्रावेनसली दिया जाता है तो बहुत जल्दी कोई भी ड्रग काम करते हैं। स्पोर्ट्स पर्सन बहुत इसका अब्यूज करते हैं ताकि वो अपनी जो एफिशिएंसी है, जो अपनी प्रोडक्टिविटी है, जो भी वो काम कर रहे हैं वो ज्यादा हो। सबसे ज्यादा पोटेंट ड्रग कोई होगा तो दैट इज कोकेन, और वो इसी कैटेगरी में आता है। It is the highest potent. Highest potent से मेरा क्या मतलब है, जो मैं बार बार वर्ड यूज कर रही हूँ, कि ये सबसे ज्यादा you know severe effect cause कर सकता है और ये इतने एडिक्टिव होते हैं कि एक बार अगर बॉडी में ये आ जाते हैं तो ऑब्वियसली एडिक्शन हो जाती है बहुत ज्यादा। अगर एडिक्शन एक प्राइमरी चीज है, पहले एडिक्शन होता है, धीरे धीरे अगर जिस जो इंडिविजुअल इस पर्टिकुलर किसी भी पर्टिकुलर ड्रग से एडिक्ट हो जाते हैं, फिर उनकी बॉडी में सिम्टम्स आने लगते हैं, विड्रॉल सिम्टम्स आने लगते हैं, जैसे साइकोलॉजिकल सिस्टम सिंड्रम्स आने लगते हैं। तो देखो साइकोलॉजिकली मतलब आपको हर वक्त लगेगा कि आपको ड्रग चाहिए ही चाहिए, आप चोरी करोगे, लड़ोगे, उसके लिए कुछ भी कर सकते हो। फिर एक आता है फिजियोलॉजिकल, ये तो सबसे ही खतरनाक है। आपकी बॉडी को इतनी रिक्वायरमेंट हो जाती है कि अब आपकी बॉडी उसको लिए बिना ठीक से काम नहीं कर पाती। कोकेन में ऐसा होता है कि लोग अपने ही आप को हार्म करने लग जाते हैं, अपने ही आंखों को खराब कर लेते हैं, नोच लेते हैं, अपने वुंड्स क्रिएट कर लेते हैं, अपने बाल खींच लेते हैं। बहुत अगर आप देखोगे बहुत you know खराब खराब केसेस है जहाँ पे इसके हाईएस्ट एडिक्टेड ड्रग के जो भी इंडिविजुअल्स हैं उनके अंदर ये फिजियोलॉजिकल विड्रॉल सिम्टम्स जब आ जाते हैं तो वो अपने आप को बहुत ज्यादा हार्म करती हैं। तो कोकेन जो है वो कोकोआ प्लांट है, कोकोआ प्लांट से आता है जिसका नाम है एरिथ्रोजाइलम कोका। इसको कॉमनली कोक भी बोला जाता है और क्रैक भी बोला जाता है। देन आते हैं, अगर मैं इसकी एक सिंथेटिक का एग्जांपल दूं तो that is amphetamines. Medicine medicine है, ये एक स्टिमुलेंट का काम करती है। टोबैको और निकोटीन भी इसी कैटेगरी में आते हैं। दोनों ही स्टिमुलेट करते हैं एड्रीनल ग्लैंड को, जिससे कि एड्रेनलिन रिलीज होता है। इसको आपको पता ही है, स्मोक भी किया जाता है, स्नफ भी किया जाता है, लोग इसको च्यू भी करते हैं। It has the capability to produce cancer also.
स्मोकिंग इंक्रीज कर देता है carbon dioxide, carbon monoxide in blood, और डेफिनेटली क्योंकि स्टिमुलेंट है तो हार्ट रेट इंक्रीज हो जाती है। तो देखो यहाँ पे यही दिया है कोका अल्कलॉइड, जिसको कोकेन भी बोलते हैं, इसमें अल्कलॉइड्स होते हैं केमिकल कंपोजिशन से। इसका प्लांट है एरिथ्रोजाइलम कोकोआ। देखो यहाँ पे धतूरा प्लांट दे रखा है, इसके ऊपर वाली जो हमने पहले की थी ये उसका प्लांट है। अब कोका प्लांट जो है साउथ अमेरिका में सबसे पहले उसका नेटिव एरिया है, न्यूरोट्रांसमीटर की तरह काम करता है। मैंने बताया डोपामीन के बारे में। इसका कॉमन नेम कोक और क्रैक है। इसको यूजुअली स्नॉट किया जाता है, यानी कि इनहेल किया जाता है नोज के थ्रू, पाउडर फॉर्म में नोज के थ्रू। सेंस ऑफ यूफोरिया, एक सेंस ऑफ वेलबींग प्रोड्यूस करता है, स्टिमुलेट करता है, इंक्रीज कर देता है energy, central nervous system stimulate हो जाता है। एक्सेस यूज से हेलुसिनोजेंस हो, हो सकते हैं, हेलुसिनेशंस हो सकती हैं। अब other well known plants of hallucinogenic, अब देखो ये जो यहाँ पे यही मैं आपको बता रही थी, बहुत वेगली दे रखा है। ये वाले जो प्लांट्स हैं एट्रोपा और धतूरा, ये हमारे एल्कलॉइड्स के अंदर नहीं आएंगे, ये हेलुसिनोजेंस के अंदर आएंगे। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है क्लियरली कि इन प्लांट्स के अंदर भी हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज होती हैं। देखो अगले आपके ड्रग्स आते हैं यहाँ पे बार्बिट्रेट्स, एम्फेटामीन्स, बेंजोडाइपेमाइंस। अब हम ये वाले ड्रग देख लेते हैं। देखो एक और टाइप के ड्रग्स होते हैं जिनको डिप्रेसेंट्स बोलते हैं। जो मैंने सबसे पहला एक वर्ड यूज किया था, डिप्रेसेंट्स वो होते हैं जो आपकी ब्रेन की एक्टिविटी को स्लो डाउन करते हैं। तो फिर सिडेटिव और इसमें क्या अंतर हुआ? देखो सिडेटिव और जो नार्कोसिस होते हैं, नार्कोसिस में स्लीपिंग इफेक्ट होता है और सिडेटिव के अंदर क्या होता है, उनके अंदर एक एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी साथ में होती है। डिप्रेसेंट्स आपकी ब्रेन की एक्टिविटी को रिड्यूस कर देते हैं, तो एक सिडेटिव एक्टिविटी तो होती है, लेकिन as such analgesic property, pain relieving activity इनके अंदर नहीं होती। वेलबींग देते हैं, काम करेगा डिप्रेसेंट आपकी, you know कई लोग जिनकी एनएक्साइटी बहुत ज्यादा हो जाती है तो उन लोगों को बार्बिट्रेट्स, बेंजोडाइपाइन इस तरीके की मेडिसिन दी जाती हैं। तो बार्बिट्रेट्स एनएक्साइटी कम करने के लिए मेडिसिन हैं, लेकिन ऑब्वियसली लोग फिर इसका मिसयूज करने लगते हैं, वो कामिंग इफेक्ट के लिए, एनएक्साइटी को रिड्यूस करने के लिए बहुत ज्यादा लेने लगते हैं, जिनकी वजह से क्या होता है, बॉडी में प्रॉब्लम्स आती हैं। तो पेशेंट मेडिकल इलनेस के लिए दी तो जाती हैं ये चीजें, लेकिन ऑब्वियसली खराब करते हैं। तो बार्बिट्रेट्स तो सिंथेटिक हो गया। अब अल्कोहल भी पता है, अल्कोहल भी डिप्रेसेंट के अंदर ही आता है, ये भी ब्रेन की एक्टिविटी को स्लो करता है। इनिशियली क्या होगा, एक इंक्रीज एनर्जी दिखेगी, लेकिन धीरे धीरे जैसे अल्कोहल बॉडी में, ब्लड में घुलता जाएगा, मिलता जाएगा, तो धीरे धीरे ये आपकी ब्रेन की एक्टिविटी को डिक्रीज कर देते हैं। बेंजोडाइजेपाइंस इसी तरीके का होता है।
आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो बच्चे होते हैं, जो रोड में बच्चे रहते हैं, आपने देखा होगा फुटपाथ वगैरह में बहुत केसेस भी आ रखे होते हैं कि वो लोग हैंकी में कोई चीज को स्मेल कर रहे होते हैं, तो वो यही वाला एक ड्रग होता है जो अल्कोहल जैसा ही इफेक्ट देता है। अब देखो इनके क्या इफेक्ट्स हैं, रेकलेस बिहेवियर होता है, vandalism, violence, excessive use, obviously excessive use करेंगे तो रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है, हार्ट फेलियर हो सकता है, कोमा हो सकता है, डेथ हो सकता है। आपका इतनी ही ज्यादा आपने अपनी ब्रेन की एक्टिविटी को अगर डिक्रीज कर देंगे तो कोई भी काम भी ठीक से नहीं हो पाएगा, कोमा भी हो सकता है, डेथ भी हो सकता है। Obviously lack of personal hygiene, ध्यान नहीं देते हैं लोग, बिल्कुल ड्रग के में एडिक्शन हो जाते हैं, उस टाइम पे खुद को भूल जाते हैं, विड्रॉल सिम्टम्स आने लगते हैं, धीरे धीरे आइसोलेट हो जाएंगे वो, अपनी पूरी कम्युनिटी से डिप्रेशन हो जाता है उनको, वो एग्रेसिव हो जाते हैं क्योंकि उनको एक पर्टिकुलर टाइम पे वो ड्रग चाहिए ही चाहिए होता है, थकावट फील होती है, हैबिट्स चेंज हो जाती है, फिर वेट उनका फ्लक्चुएट करता रहता है, लॉस ऑफ एपिटाइट होती है। ठीक है, तो यहाँ पे यही दे रखा था। अब देखो यहाँ पे बार्बिट्रेट्स दे रखे हैं, ठीक है, हमको बेंजोटाइन दे रखे हैं, तो ये तो काम करते हैं डिप्रेशन वाले पेशेंट्स के लिए। अब देखो यहाँ पे क्या है, similar drugs are used as medicine, पहले मेडिसिन के लिए बनाए गए लेकिन बाद में इनका मिसयूज होने लगा। तो बेसिकली जो डिप्रेशन के मरीज थे या इंसोम्निया जिनको नींद नहीं आती उनके मरीज हैं, ये उनके लिए बनाई गई थी। ऐसे ही मॉर्फिन को भी सिडेटिव और पेन क्लियर के लिए बनाया गया था सर्जरी के पर्पज से, लेकिन बाद में ये इस तरीके से नहीं हुआ। अब देखो कुछ कुछ प्लांट्स फ्रूट्स ऐसे भी होते हैं जिनमें हेलुसिनोजेनिक प्रॉपर्टीज होती हैं, एक ड्रग का काम कर रहे हैं, ड्रग की तरह काम करते हैं, बॉडी को इफेक्ट पहुंचाते हैं, लेकिन हंड्रेड ऑफ ईयर्स से वो फोक मेडिसिन की तरह या रिलीजियस सेरेमनी में यूज हो रहा है, जैसे हम भांग को जानते हैं, तो वो एक रिलीजियस माना जाता है। लेकिन बेसिकली क्या है, जब उसका मिसयूज होता है, उसको ज्यादा लिया जाता है, तो ऑब्वियसली वो बॉडी में इफेक्ट करता है। जैसे मैंने बताया फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजिकल फंक्शंस करता है। तो क्या करेंगे, ये बिल्कुल हमारे खराब हो जाएंगे ड्रग्स के अब्यूज की वजह से, बिल्कुल रिड्यूस्ड हो जाएंगे फंक्शंस। अब देखो यहाँ पे वही सारे ड्रग्स रखे हैं जो हम डिस्कस कर चुके हैं, जैसे स्मोकिंग, ठीक है, स्मोकिंग में टोबैको होता है, हमने देख लिया टोबैको किसके अंडर आता है, उसको स्मोक च्यू किया जाता है, स्नफ किया जाता है, एड्रीनल ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है, एड्रेनलिन रिलीज करता है, उसमें अल्कलॉइड्स होते हैं।
देन हार्ट रेट को इंक्रीज करता है, ब्लड प्रेशर इंक्रीज करता है, स्मोकिंग की वजह से लंग कैंसर, यूरिनरी ब्लैडर और थ्रोट में भी प्रॉब्लम आती है। ऑब्वियसली रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर होंगे, थ्रोट में, ब्रोंकाइटिस में, एम्फाइसीमा हो सकता है, coronary heart disease, gastric cancer, तो ये सब याद रखने हैं। टोबैको च्यू करने से ओरल कैविटी में कैंसर हो सकता है, तो ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। देन सिगरेट्स, इन सब में भी यही है, उसमें लिखा होता है कि सिगरेट जो है हार्मफुल है, you know warn करता है कि इट इज हार्मफुल, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, it is injurious to health, फिर भी लोग करते हैं। देन आता है एडोलेसेंस एंड ड्रग और अल्कोहल अब्यूज, तो ये हम देख चुके हैं, हम डिस्कस कर चुके हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल्स भी बताया कि किस तरीके से छोटे-छोटे बच्चे हैं रोड पे, वो भी किस तरीके से ड्रग्स को, ड्रग्स का अब्यूज करते हैं। तो एडोलेसेंस मतलब एक पीरियड और a process during which child mature हो रहा होता है, उसके एटीट्यूड चेंज हो रहे होते हैं, उसके बिलीफ चेंज हो रहे होते हैं। तो it is a period between 12 to 18 years of age. अब एडोलेसेंस जो है बेसिकली एक, एक ब्रिज बन जाता है जब आप छोटे होते हो, चाइल्डहुड और अडल्ट होने से पहले। तो इस टाइम पे ना बच्चे बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंसिव होते हैं, जो भी चीजें आप देखोगे वो आप अपने अंदर लाओगे, और उस टाइम पे अगर ठीक से गाइडेंस नहीं मिली तो उसके हार्मफुल इफेक्ट्स होते हैं। तो एडोलेसेंस में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, बायोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, बिहेवियरल चेंजेस आते हैं। उस टाइम पे हमें अपनी चॉइस को सही करना चाहिए, इवन हमें गाइड करना चाहिए। तो एक बहुत वल्नरेबल फेज है मेंटल और साइकोलॉजिकल डेवलपमेंट का। क्यूरोसिटी होती है बच्चों में, हर चीजों की एक एक्साइटमेंट होती है, पीयर प्रेशर की वजह से कई लोग ड्रग्स लेते हैं, एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं। देन जो यंगस्टर्स को मोटिवेट करता है इन्हीं ड्रग्स और अल्कोहल के अब्यूज करने के लिए। तो देखो यहाँ पे यही सब लिखा है कि कैसे you know धीरे धीरे होता है। पहले तो एक क्यूरोसिटी होगी, एक्सपेरिमेंट करने का मन करेगा, लेटर आप उसको यूज करने लगोगे, then later the child start using these problem to escape. कोई प्रॉब्लम है, किसी चीज से प्रॉब्लम हो रही है, कहीं फंस गया है, कोई माइंड में टेंशन है, तो उस चीज को दूर करने के लिए, उस स्ट्रेस को दूर करने के लिए वो एस्केप करता है। कैसे? इन्हीं ड्रग्स का यूज करके। Of late stress from pressure to excel in academics, जैसे हमने देखा था कि स्पोर्ट्स पर्सन भी यूज करते हैं ड्रग्स का अपनी एफिशिएंसी, अपनी जो एक्टिविटी है उसको इम्प्रूव करने के लिए। उसी तरीके से बच्चे भी अकेडमिक्स में कोकेन टाइप के ड्रग्स का यूज करते हैं जो कि उनकी ब्रेन की एक्टिविटी को इंक्रीज कर दे। तो इन सभी की वजह से यूज होता है, मिसयूज होता है इन ड्रग्स का। ऑब्वियसली जैसे मैंने बताया कि फैमिली अनसपोर्टिव है, अनस्टेबल है, पीयर प्रेशर है, इनकी वजह से भी ये सब होता है।
तो कोई भी ड्रग एक होता है इनिशियल स्टेज जब आप ले रहे हो, पर धीरे धीरे उसकी एडिक्शन होती है। तो सबसे पहले तो एडिक्शन हो जाती है और एडिक्शन होने का मतलब यही है कि अब आपको वो ड्रग चाहिए ही चाहिए। उस टाइम जो भी इंडिविजुअल है वो उसको लेने की कोशिश करता है और वो कब आता है, धीरे धीरे जब बॉडी की डिपेंडेंस उस ड्रग पे बढ़ने लगती है। तो वो पता कैसे चलता है, जैसे मैंने बताया बॉडी में विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं, तो वो यही होते हैं कि किस तरीके से आपको वो चाहिए। तो देखो क्या हो गया, सपोज किसी ने ड्रग लेना स्टार्ट किया, धीरे धीरे वो उसके ऊपर डिपेंडेंट हो गया, फाइनली वो उस पर एडिक्ट हो गया। अपनी हर चीज को, अपने स्ट्रेस को दूर करने के लिए वो ड्रग्स ले रहा था, वो एडिक्ट हो गया। अब जब वो अगर इसको छोड़ना भी चाहेगा, इसको लीव भी करेगा, तो अल्टीमेटली क्या होगा, आपकी अब बॉडी उस ड्रग पे डिपेंडेंट हो जाती है। अब अगर आप कोशिश भी करोगे तो आप छोड़ नहीं पाते। उन चीजों को बोलते हैं वो अनप्लेजेंट विड्रॉल सिम्टम। वो तब जब आप वो जो रेगुलर डोज है अल्कोहल की वो एब्रप्टली डिसकंटिन्यू कर देते हो। मतलब अब अगर आप रोकना चाहोगे ना, अब आपको वो ड्रग नहीं लेना, और उस टाइम पे वो बॉडी के विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं। मतलब बॉडी ने ड्रग को विड्रॉ किया जिसकी वजह से बहुत सारे सिम्टम्स विड्रॉ हो रहे हैं। ऐसा मान लो कि बहुत सारी चीजें खराब होने लग गई हैं। अब देखो क्या होगा, जैसे मैंने बताया कि एक तो होता है आपको साइकोलॉजिकल, आप सोचते हो कि लेना ही लेना है। फिर आते हैं फिजियोलॉजिकल, जैसे हैंड बहुत शेकी हो जाते हैं, एंग्जाइटी हो जाती है, स्वेटिंग होने लगती है। तो बॉडी बहुत ज्यादा डिपेंडेंट होती है, बॉडी को वो चाहिए होते हैं, and this is very problematic, इसको दूर करना बहुत मुश्किल है। देन ड्रग के इफेक्ट्स क्या हैं, अल्कोहल अब्यूज के इफेक्ट्स क्या हैं, वही जो मैंने बताया कि एक रेकलेस बिहेवियर हो जाता है, वैंडलिज्म हो जाते हैं, वायलेंट हो जाते हैं, बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं। बॉडी पे तो इफेक्ट आता ही है, कोमा डेथ तो हो सकती है, रेस्पिरेटरी फेलियर, सेरिब्रम फेलियर, ये तो होता ही है। लेकिन आप सोसाइटी के संग भी बहुत खराब हो जाते हो, आपकी एकेडमिक परफॉर्मेंस बहुत वीक हो जाती है। एक अन एब्सेंस, हर जगह आप अनएक्सप्लेन एब्सेंट माइंडेड रहते हो, स्कूल में, कॉलेजेस में, इंटरेस्ट खो जाता है किसी भी चीज में, पर्सनल हाइजीन में इंटरेस्ट खो जाता है, विड्रॉल होने लगता है हर चीज से, बंदा आइसोलेटेड रहना चाहता है, उसको ग्रुप्स में बैठना पसंद नहीं होता, डिप्रेशन होती है, थकावट होती है, एग्रेसिव, सडनली बहुत ज्यादा एग्रेसिव, सडनली एकदम बहुत ज्यादा डिप्रेसिव, रिबेलियस, हर चीज को बस करने के लिए सोचते हैं। तो एक डिटेरियोरेटिंग रिलेशनशिप, अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स के संग सारे रिलेशनशिप्स खराब हो जाते हैं। आपकी जो हॉबीज हैं, जो आपके इंटरेस्ट थे, वो छूट जाते हैं। स्लीपिंग, आपकी ईटिंग हैबिट्स बिल्कुल खराब हो जाती हैं, वेट में फ्लक्चुएशंस आती हैं। तो ये सब हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं।
अब ऑब्वियसली ये जो आपके ये जो जो भी इफेक्ट्स आते हैं ये सिर्फ रिस्ट्रिक्टेड उस पर्सन से नहीं होता जो ले रहा है, पर उसकी पूरी फैमिली, उसके एंटायर फ्रेंड्स को होता है। और किस किस तरीके के इफेक्ट्स आते हैं, जैसे मैंने बताया था कि इंट्रावेनसली ड्रग्स को लेते हैं, इंजेक्शंस के थ्रू ड्रग्स को लेते हैं। अब ऑब्वियसली ये लीगल तो है नहीं, तो लोग चोरी छुपे उनको लेते हैं और बिना किसी को बताए लेते हैं, तो वो एक ही सीरिंज को यूज कर सकते हैं। कोई इस तरह की पार्टीज है या खराब माहौल है जहाँ पे बहुत सारे लोग एक ही सीरिंज यूज कर रहे हैं, तो वहाँ पे एड्स जैसी डिजीज, हेपेटाइटिस बी जैसी डिजीजेस का फैलना बहुत चांसेस होते हैं, क्योंकि नीडल्स इन्फेक्टेड हो सकती हैं। ऑब्वियसली ये डिजीजेस बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं, सेक्सुअल कॉन्टैक्ट हो सकते हैं, इन्फेक्टेड ब्लड जो है ट्रांसमिट हो सकता है। तो again then chronic use of drugs की वजह से लिवर में बहुत प्रॉब्लम होती है एंड एक डिजीज है that is cirrhosis of liver. Then अब ऑब्वियसली प्रेगनेंसी के टाइम पे लिया जाए तो फीटस को इफेक्ट करेगा। अनदर मिसयूज क्या है कि जैसे मैंने बताया था स्पोर्ट्समैन उनको ले रहे हैं अपनी परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए, लेकिन उस टाइम तो हो गई, लेकिन ऑब्वियसली बाद में उनको हार्मफुल इफेक्ट्स होंगे। वो मिसयूज करते हैं, नारकोटिक एनाल्जेसिक लेते हैं, एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स, स्टेरॉइड्स जो उनकी ऑब्वियस स्टेरॉइड्स एनाबॉलिक स्टेरॉइड्स को होते हैं वो जो बिल्डिंग ऑफ मसल्स या अपनी ग्रोथ को इंक्रीज करने के लिए लेते हैं, डायूरेटिक्स लेते हैं, सर्टन हार्मोन्स जो कि आपकी परफॉर्मेंस को, मसल स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेगा, बल्क देगा, तो वो सब, तो वो वो एग्रेसिवनेस, वो वो रिजल्ट तो देगा, एथलेटिक परफॉर्मेंस तो इंक्रीज देगा, लेकिन उसके बहुत सारे साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। जैसे अगर फीमेल्स में लिया जाए तो उनमें मैस्कुलाइनाइजेशन आ जाती है, एग्रेसिवनेस आ जाते हैं, मूड स्विंग्स होते हैं, डिप्रेशन होती हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाती है, हेयर ग्रोथ बहुत ज्यादा हो सकती है और इवन मेन में हेयर ग्रोथ कम भी हो सकती है, बालों का झड़ना भी हो सकता है, क्लिटोरिस एनलार्ज हो जाता है, वॉइस डीप हो जाती है, मेल्स में acne, increased aggressiveness, again mood swings होते हैं, डिप्रेशन हो सकते हैं, टेस्टिस का साइज डिक्रीज हो सकता है, स्पर्म का प्रोडक्शन भी कम हो सकता है, लिवर, किडनी ये सब इफेक्ट होते हैं, ब्रेस्ट एनलार्जमेंट, तो ये सब मेल्स के केस में होता है। प्रीमेच्योर बैल्डनेस, बालों में बैल्डनेस हो जाती है, बाल एकदम चले जाते हैं, प्रोस्टेट ग्लैंड एनलार्ज हो सकता है जिसकी वजह से प्रोस्टेट कैंसर भी हो सकता है। तो अब इन सबको हम प्रिवेंट कैसे करेंगे, कंट्रोल कैसे करेंगे? क्योर तो ऑब्वियसली मुश्किल है क्योंकि बहुत सोसाइटी, जैसे बताया था कि एक इंडिविजुअल ही सफर नहीं कर रहा, उसकी फैमिली और फ्रेंड्स भी करती है, तो राइट टाइम पे कंट्रोल करना, प्रिवेंट करना बहुत जरूरी है। तो देखो ऑब्वियसली अवॉइड करना चाहिए अनड्यू पीयर प्रेशर। जरूरी नहीं है कि आपके फ्रेंड्स ले रहे हैं तो आपको भी लेना है।
देन एजुकेशन और काउंसलिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एजुकेशन हर एस्पेक्ट में अवेयर रहना चाहिए और काउंसलिंग करनी चाहिए कि कैसे आप अपनी प्रॉब्लम्स को, स्ट्रेस को दूर करोगे बिना इन ड्रग्स का यूज किए। अपनी जो एक्टिविटी है वो करिए, अपनी जो हॉबीज हैं उसमें हमें ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाहिए। सीकिंग ऑब्वियसली पेरेंट्स से, पीयर से, जो भी रिलायबल है आपको अच्छे से गाइड करे, उनकी हेल्प लेनी चाहिए। डेंजर साइंस, जब लग रहा हो कि आपकी परफॉर्मेंस कम हो रही है, जब आप सबसे अग्रेसिव हो रहे हो, जब आप चोरी कर रहे हो, कोई गलत काम कर रहे हो, तो ऑब्वियसली वो डेंजर साइंस है कि वो आपको गलत जगह लेके आ रहा है, तो राइट टाइम पे रोकना चाहिए। Seeking professional and medical help, obviously medical practitioner की हेल्प ले सकते हैं, प्रोफेशनल हेल्प रख सकते हैं, उन लोगों की हेल्प ले सकते हैं जो टिपिकली ड्रग एडिक्ट्स के अंदर एडिक्शन को दूर करने में हेल्प करते हैं। तो ये था हमारा चैप्टर। अब हम नेक्स्ट चैप्टर के संग आएंगे। Thank you.